नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना वैक्सीन को लेकर वायरल हो रही एक खबर के बारे में। देश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर ने सबसे ज़्यादा तबाही मचाई है। ऐसे में अब पूरे देश में वैक्सीनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सबसे पहले 60 वर्ष के लोगों को वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में शामिल किया गया, जिसके बाद 45 साल के ऊपर के लोगों को वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में शामिल किया गया। अब वर्तमान में 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन दी जा रही है। वहीं दूसरी ओर कुछ लोग वैक्सीनेशन को लेकर सोशल मीडिया पर अफवाह फैलाने में जुटे हुए हैं। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें फ्रेंच नोबेल विजेता के हवाले से कहा जा रहा है कि कोरोना वैक्सीन लगवाने वाले लोगों की दो साल के अंदर मौत हो जाएगी। सरकारी संस्था पीआईबी ने इसकी पड़ताल की है। पीआईबी ने इस दावे को पूरी तरह से झूठा बताया है। उन्होंने कहा है कि टीका पूरी तरह से सुरक्षित है, आप टीका जरूर लगवाएं। सोशल मीडिया पर नोबेल विजेता और फ्रेंच वायरोलॉजिस्ट ल्यूक मॉन्टेनियर के हवाले से एक खबर शेयर की जा रही है। वायरल मैसेज में लिखा है कि वैक्सीन लगवाने वाले सभी लोग दो साल के अंदर मर जाएंगे। नोबेल विजेता ल्यूक मॉन्टेनियर ने पुष्टि की है कि जिन लोगों की वैक्सीन दी गई उनके बचने की कोई संभावना नहीं है। चौंकाने वाले साक्षात्कार में दुनिया के शीर्ष वायरोलॉजिस्ट ने स्पष्ट रूप से कहा है कि उन लोगों के लिए कोई उम्मीद नहीं है और जिनके लिए पहले से ही टीका लगाया गया है उनके लिए भी कोई संभावित इलाज नहीं है। हमें सबों को भस्म करने के लिए तैयार रहना चाहिए। वायरल हो रहे इस मैसेज में यह भी कहा गया है कि वैक्सीन के घटकों का अध्ययन करने के बाद अन्य प्रमुख वायरोलॉजिस्ट ने वैज्ञानिकों के दावों का समर्थन किया है। ये सभी एंटीबॉडी निर्भर वृद्धि से मर जाएंगे। तेजी से वायरल हो रहे इस फर्जी खबर को लेकर पीआईबी ने इस पोस्ट को शेयर करते हुए लिखा है कि यह इमेज सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें नोबेल विजेता का हवाला देकर दावा किया जा रहा है कि कोरोना टीकाकरण के दो साल के भीतर मौत का दावा फर्जी है। कोरोना टीका पूरी तरह से सुरक्षित है, इस इमेज को फॉरवर्ड ना करें। यानी कि ये तय है कि पीआईबी के द्वारा यह स्पष्ट कर दिया गया कि जो नोबेल विजेता की तरफ से ये बात कही जा रही है कि यह जो टीकाकरण के बाद दो सालों के बाद लोगों की मौत हो जाएगी और बहुत ज़्यादा मौत होगी, इस तरह की बात जो है पीआईबी ने पूरी तरह से इसे खारिज किया है और कहा है कि यह पूरी तरह से फर्जी है। आपको बता दें कि इससे पहले भी पिछले साल 2020 में एक खबर सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से वायरल हुआ था, जिसमें यह कहा गया था कि मांस, मछली और अंडा खाने से कोरोना वायरस फैलता है। लेकिन इस वायरल खबर को भी पीआईबी फैक्ट चेक टीम ने फर्जी करार दिया था और उन्होंने यह भी कहा था कि अभी तक मांस, मछली, अंडा खाने से किसी भी व्यक्ति में कोरोना जैसे लक्षण नहीं दिखाई दिए हैं। ऐसे में Bihari news भी आपसे निवेदन करता है कि इस तरह के भ्रामक खबरें अगर आपके पास आती है तो आप इसे किसी को फॉरवर्ड न करें। आप अपनी बारी आने पर वैक्सीनेशन सेंटर पर जाएं और वहां ज़रूर वैक्सीन लगवाएं। इसलिए Bihari news की टीम ने भी आपसे ये अनुरोध किया है कि आप वैक्सीन ज़रूर लगवाएं और इस तरह की भ्रामक खबरें जैसे कि वैक्सीन लगवाने से लोगों की मौत हो जाएगी आने वाले कुछ दिनों में, या फिर मांस, मछली और अंडा खाने से कोरोना वायरस फैलता है, इस तरह की बातों को अब ध्यान न दें। सरकार की तरफ से जारी की गई गाइडलाइन का आप पूरी तरह से पालन करें। राज्य सरकार और केंद्र सरकार कोरोना से बचाव के लिए प्रयुक्त संसाधनों के मुहैया करा रही है और स्वास्थ्य विभाग की टीम लगातार लोगों के पास अब तो आ भी रही है और जांच की भी व्यवस्था की जा रही है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।